नमस्कार दोस्तों मैं चान्दी दुबे आज से आपको PVR Study Channel से जुड़ कर हिंदी भी से पढ़ाऊंगी और हिंदी भी से सभी competition exam में आज अनिवारे रूप से पूछा दारता है साथ ही साथ पूरा हिंदी भ्याकरण में आपको पढ़ाऊंगी और अगर आप करमबार मुझसे पढ़ते चलेंगे तो आपका ये डियलेड की जो भी semester classes हैं उनको उनके लिए भी महत्वपून होगा और साथ ही साथ अन्य कमपटिस्टियो एक्जाम के लिए भी आपके लिए बहुत ही महत्वपून है तो आईए आज से हम सुरू करते हैं और सुरूगात हम करेंगे वर्ण और वर्ण माला से कि वर्ण क्या होता है वर्ण माला क्या होता है स्वर्वेंजन क्या होता है ये सारी चीज़ें हम चानते चलेंगे क्रमबध तरीके से तो आईए सुरू करत सबसे होता है सबसे पहले जानते है और ऊंभासा के उच्छत और लिखित दोनों प्रतीः are यही भासा की लगुतम इकाईlor harassment और यही भासा की लगुतम और झोनों रूपते हैंmilые, यासे लिखित अवर जाता है अब वर्ण तो हम जान गये, वर्ण माला किसे कहते हैं, तो जो बी जितने भी वर्ण आते हैं, और से लोगर करके आपका घ्योतक, जो भी वर्ण आते हैं, यह नहीं को जो हम क्रमवद रूप से लिखते हैं, असाने, यह कि ओ लिख दिया तो और के बाद ई लिख देंगे, न विभाजन को देखते हैं कि हिंदी वर्ण माला के दो प्रकार के वर्ण होते हैं और वर्ण कौन कौन से होते हैं एक होता है स्वर्ण और दूसरा होता है वेंजन वर्ण तो Swarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwar मिद्जनो की सहता नहीं ली जाती है अब कह रहा है कि इस मेंफिजांता दुनिया है और इनकी संख्या 11 होतीовор discuss कि स्वर कितने होते है तो हिंदी में स्वरों कि संख्या कितनी होती है ग्यारργ होती है संख्या 11 होती है है अब स्वारवाड कॉन कॉन से होते हैं तो इसको हम देखेंगे स्वारवाड देखें ओ आ इ,plete, ön,ve, ib, ur r,a,o ऑ ओ ठीक है इस जो 11 हों दिख रहे हैं याही Hazard स्वारवाड अब इसको आगए हम जानेंगे कि स्वार के भेद कॉन कॉन सी होते हैं तो सुर के नहीं हम देख लेते हैं गहरा की सुर में धोल बhero हुआ जाते हैं लेकिन लेकिन यवा आईए दिखा रहे हैं आपको पहला है हरस्वस्वर जिन स्वरों के इचा रहे हैं केवल एक मात्रा का समय लगता है वे हरस्वस्वर कहलाते हैं और हरस्वस्वर की संख्या कभी कमपटिशन में पूछा जाता है कि हरस्वस्वर की कितनी संख्या होती है तो आज जान लीजे ह हरस्त तो सवर की संख्या होती है चार और यह चार हरस्त तो कौन-कौन से हैं ओ इ हुर्स्वर जीसमें मात्राएं नहीं लगी होती हैं वही हुर्स तो जैसे ट्र की हिरा फूलता है कम समय लग रहा है यानि एक मात्रा का समय लग रहा है अब आए देखते हैं आगे दूसरा होता है दिरगस्वर जिन स्वरों के उचारण में हरस्व से दो गुना समय लगता है वे दिरगस्वर कहलाते हैं ठीक है इनकी संख्या जो है साथ होती है इनकी संख्या साथ होती है यानि कि हरस्वर की संख्या होई चार और दिरगस्वर की संख्या कितनी हो गए साथ हो गई और कुल कितने स्वर होते हैं तो ग्यारा स्वर होते हैं ठीक है यह हो गया आपका दिरगस्वर अब आए एक तीसरा जिसकी मैं बात कर रहे थी ओ होता है ठीक है प्लूत स्वर त्री मात्रिक स्वर कहा जाता है अब इसका प्रयोग कम हो गया है लेकिन जो है इसमें आप देखे इसका ऐसे बनाते हैं सिंबल ऐसे हैं इसको बीच में पहले लोग प्रयोग करते थे अभी भी इसका प्रयोग कहीं होता है लेकिन अब मानक से हट गया ह लेकिन इसे त्री मात्री करते हैं, जैसे हम उचारन करते हैं हमको ओम लिखना होता है तो इसको ओम उचारन किया देर तक, यानिकि मात्राइक का समय इसमें अधित लग रहा है, यही चीज हो गई आपका पुलूतस्वर, ठीक है, अब आगे हम आगे देखते हैं, कि क्या क्या ठीक ना अंग और अहा को कहते हैं आयोगवा आपकी दो चीजे बसती हैं अंग और अंग और अहा को कहा जाता है अयोगवा वणमाला में इसका स्थान स्वरों के बाद और बेंजन से पहले होता है अंग को अनुस्वार तथा अहा को विसर्ग कहा जाता है कह रहा है कि व तो जो है अंग जो होता है उसको अनुस्वार कहते हैं और जो अह होता है उसे हम क्या कहते हैं विसर्ग कहते हैं अब आए जानते हैं कि अनुस्वार अनुस्वार का चिन क्या होता है इसका चिन जो हता है न सीरो रेखा के उपर एक बिंदू लगा होता है ऐसे पॉइंट रह तो आपको मैसूस होगा कि हवा जो है क्या निकल रही है नाक से निकल रही है ठीक है अब इसमें देखिए यह पंचमाच्छर जो हमारे उसके अंतरगत आते हैं जो विभाजन किया गया है आपका वर्ग विभाजन उसमें यह नम जो चीजे होती है पांचो इसको हम जाते हैं अमान जी पहले प्रयोग से लिखें कंघा तो अंग को ऐसे लिखना पड़ता है लेकिन इसी के जैसे इसी के तरीके ऐसे लिख दें कंघा तो अंग की जो मात्रा है यहां पर लग गई यहां अनुस्वार लग गया इसको इस तरीके से हम प्रयोग करते हैं अब आ नाम चांदनी है ठीक ना और चांदनी पे भी आपको लगाना पड़ता है यह है चंद्रबिंदु ठीक ना चंद्रबिंदु इस पे भी लगाना पड़ता है तो इसको ध्यान में रखेगा कि जो पढ़ा रही थी उनका नाम चांदनी था और उस पे भी चंद्रबिंदु ऐस साथ बाहर निकलती है जैसे हसी मांग भांती चांदनी दाथ आत आधी ठीक है यह जो है सिरो रेखा के उपर लगाया जाता है ऐसे इसका सिंबल होता है तो हमने आपको बताई दिया अब आए जानते हैं कि विसर्ग क्या होता है ठीक है इस ध्वानी का चिन कि ईसकおおक की भांति किया जाता है यानि कि हो की अस्थान पर इसका हम इसको हम लिखते हैं जैसे हम लिख्तेया दूख तो इसे में हो का उच्जान होता है तो यह से लिख देते हैं दूख यानि यहां पे offerings चाहिए तो इसको हमने इस विसर्ग के रूप में प्रयोग नों सीधे हैं उनके रूपर में अधिकत्र देखते भाषा संञी है मैं । जो विदेशी भाषाओं की दानिया हमारे हिंदी भासा की जलिए है जैसे डाक्टर फुटबाल तो यह जो लगता है ना यह आगत धुनिया धुनिया को अंतरगत यह चीज़े आती है ठीक है अब हम आ जाते हैं आपके वेंजन वर्ड क्या होता है यह देखते हैं कह रहा है कि जिन वर्डों का उचारण करते समय स्वरों की सहायता ली जाती ह है वेंजन वर्ड कहलाते हैं इनका उचारण करते समय हवा मुख से अलग अलग अस्थानों को छुकर बाहर निकलती है हिंदी वर्ड माला में इनकी संख्या 33 है देखें यहां पर कह रहा है कि यहां जो है स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं लेकिन इनके जो ध्वनी होती है वह अलग अलग अस्थानों से निकलती है यह चीज हम आपको जब उचारण अस्थान पढ़ाएंगे तब बता देंगे कि अलग अलग अस्थान से कैसे निकलती है हिंदी वर्ड माला में इनकी संख्या 33 होती है ठीक ना इसकी अतिरिक्त सर्योक्त वेंजन तथा रो और इसके अंतरगत जो है सायूगत वेंजन आते हैं रो और भी वेंजन के अंतरगत रखे जाते हैं आपको हम बता देंगे आगे अब इसमें देखिए कौन कौन सी चीजिचा रही है को वर इसमें कौन को अगाउग ज़वर्ग कर ठोचा ज़ई यह तो अपवर्ग संख्यावीब ही चार होती है सौ शौ होट ठिक सायूकते वेंजन कौन कौन से होते हैं तो होते हैं आपके शह त्रोग्योर्ड ठीक है आगत वोड जैसा कि हम बता है कि जो बाहर से बाहरी भासाओं से आया हुए बंदी लगी होतीय ऐ इहां पर अगे संगी so यह हो गए जाओं के भेत बनेंचन के इन तीन भेत कंपर ना टेन जेंट अब थ्क आप जाना हम घेस कर लोंगे संगे तोटल 25 यह सकते हैं कि अपने वर्ग के प्रथम वर्ण के नाम के आधार पर जाने जाते हैं जैसे कोवर्ग, जोवर्ग, टोवर्ग, तोवर्ग और पोवर्ग, ठीक, अब आईए, आगे देखते हैं, अंतस्त बेंजन, इन बेंजनों का उचारण, स्वर तथा बेंजन के मध्य कासा होता है, उचारण के समय, जिहवा मुख के किसी भाग को इसपर्ष करती है, यह चार रो लो और वह चार होती है, अब नेक्स्ट है, उसम बेंजन, इन बेंजनों के उचारण के समय, वायू मुख से रगर खाकर उसमा उत्पन करती है, यानि उचारण के समय, गर्म हमा निकलती है, यह चार है, सो, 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 और हो, ठीक ना, यानि इसका जब हम उचारण करते है तो यह जो है रगड के साथ बाहर निकलता है जिकना अब हमने सायूक तेवेंजन और रोड हो के बारे में बताया इसके बाद हम आपको चारण अस्थान जब पढ़ाएंगे तो अच्छे तरीके से बता देंगे कि कौन सी ध्वनिक कहां से निकलती है इसी के साथ यह वीडिय हिंदी का पूरा ग्रामर पोर्शन आपको पढ़ाऊंगे इसको लाइक और सब्सक्राइब करें बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद